Welcome in SHREE SCHOOL OF MATHEMATICS। आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ctet के आए हुए प्रश्न, जो आपके एग्जाम से जाने से पहले आप एक बार उसको देखेंगे तो बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक कि विभिन्न निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। इनमें से चार आपके कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन बिल्कुल सही है। तो देखेंगे कि पढ़ाई जाने वाली प्रथम संख्या शून्य होनी चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि प्रथम पढ़ाई जानी होनी चाहिए। कक्षा संख्या नौ के बाद शून्य का परिचय देना चाहिए, बिल्कुल कोई ज़रूरी नहीं है। स्थानीय मान सिखाते समय शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है। अब इसमें बताना है कि शून्य कब सिखाना चाहिए, तो बच्चों में संख्या ज्ञान विकसित होने के बाद शून्य का परिचय दिया जाना चाहिए, बिल्कुल करेक्ट है, यही हमारा सबसे बेस्ट ऑप्शन है। इसमें आपको सारे सही लगेंगे, लेकिन उस चारों में से जो सबसे पास में सही होगा, सबसे बेस्ट करेक्ट होगा, वही आपको टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि कक्षा तीन के विद्यार्थियों को आधे की संकल्पना का परिचय देने के लिए शिक्षक निम्नलिखित क्रियाकलापों की योजना बनाता है। तो इनमें से आपको सीक्वेंस से लगाना है कि कौन सा सबसे करेक्ट है। तो देखेंगे सबसे पहले चित्र दिखाता है जिसमें आधा प्रदर्शित किया जाता है, आधे का चिन्ह लिखता है। बहुत सारे मूर्त पदार्थों, जैसे ही मूर्त की बात आती है तो छोटे बच्चों में मूर्त रूप को सबसे पहले हम करते हैं कि जिससे बच्चों के मानसिक चित्रण एक बन जाता है चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहले हो गया थर्ड। फिर क्या करेंगे इसके बाद, इसके बाद हम चित्र दिखाएंगे जिसमें आधा प्रदर्शित हो रहा हो। जैसे दिखाएंगे कि ये गोला है तो इसका आधा पार्ट, तो ये ऐसे दिखाएंगे। तो इसके बाद फर्स्ट, तो ये हो गया फर्स्ट। इतने में आपको मिल जाएगा। इसमें से देखेंगे कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा मिल गया कि फर्स्ट और थर्ड एंड फर्स्ट, और आप इसी को, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि कक्षा एक और दो के गणित शिक्षण और अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है। एक और दो में पढ़ाने के लिए कौन सा सही है? तो एक और दो के लिए अभ्यास के लिए बहुत अधिक अवसर, ऐसा जरूरी नहीं है। एक या दो के लिए गणित के मौखिक प्रश्नों का कराया जाना, ये भी जरूरी नहीं है। एक दो में गणित नहीं पढ़ाया जाना चाहिए, तो बिल्कुल गलत है। थर्ड क्या है कि गणित का अन्य विषयों जैसे कि भाषा, कला इत्यादि से समाकलन किया जाना चाहिए, बिल्कुल सही है। एक और दो के बच्चों में ऐसे ही गणित पढ़ाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि देखते हैं कि अगर ये हमारे पास लिखा हुआ है तो वो कहता है कि इसके रिक्त स्थान यहाँ पर क्या चीज आएगी। तो यहाँ पर हम लेट कर लेते हैं कि एक्स आएगा। तो एक्स आएगा तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन एक हज़ार एक गुणे एक सौ ग्यारह, तो इसका आंसर क्या आएगा, one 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 और सिक्स टाइम्स आपका वन आएगा। ये आ गया इसका मल्टीप्लिकेशन। अब इससे माइनस कर देंगे हम क्या, ये संख्या हम माइनस करेंगे दोनों का एडिशन, तो यहाँ से ये माइनस करेंगे तो ग्यारह और चार जीरो, यहाँ से इसको माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, वन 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 वन, ये जीरो हो जाएंगे। इसको ग्यारह से डिवाइड कर देना है, तो ग्यारह से जब डिवाइड करेंगे तो ग्यारह वन जा ग्यारह और दो उसमें लगेगा तो जीरो और वन, तो एक सौ एक इसका क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन हो गया। यहाँ से बहुत इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि ये देखते हैं कि यदि पंद्रह हजार दो सौ चार में पाँच का स्थानीय मान, ऐसे क्वेश्चन ctet में आए हुए हैं, इससे पहले भी हमने अपने लेक्चर में डिस्कस किया है। तो पाँच का स्थानीय मान क्या है, पाँच हजार। फिर क्या है कि वो कह रहा है इसके छः का स्थानीय मान, दोनों में स्थानीय मान की बात कर रहा है, तो ये छः सौ है इसका स्थानीय मान, तो इसमें प्लस कर देना है तो कितना हो गया फाइव सिक्स जीरो जीरो। फिर कह रहा है कि सेवन इंटू यहाँ पर क्या आएगा, तो सेवन से डिवाइड कर दो, यहाँ से एक्स बचेगा तो सेवन एट जा, तो कितना आंसर हो गया एट हंड्रेड, एट हंड्रेड आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि यदि थर्टी सिक्स और फोर्टी एट का सार्वधनात्मक गुणनखंडों का गुणनफल, तो हम देखेंगे थर्टी सिक्स और फोर्टी एट के सारे गुणनखंड जो मतलब इन दोनों संख्याओं को डिवाइड करते हों, तो उनका गुणनखंड, उन गुणनखंडों का गुणनफल, उनको सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी सिक्स का लिख लेंगे, तो थर्टी सिक्स से गुणनखंड कौन से होते हैं, फोर्टी एट के। फिर दोनों में कॉमन गुणनखंड कौन से हैं, तो थर्टी सिक्स का लिखेंगे तो थर्टी सिक्स का होता है, थर्टी सिक्स डिवाइड होता है दो से, तीन से, चार से, छः से, नौ से, बारह से, अठारह से और थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स से तो डिवाइड ही होता है। ऐसे ही फोर्टी एट का भी लिख लेंगे तो फोर्टी एट डिवाइड होता है दो से, तीन से, चार से, छः से, आठ से, बारह से, चौबीस से और फोर्टी एट से। अब देखेंगे कि इनके सार्वधनात्मक गुण दोनों में कॉमन क्या है, दो कॉमन है, तीन कॉमन है, चार कॉमन है, छः कॉमन है और उसके बाद बारह कॉमन है यहाँ से, तो इनका सबको गुणन कर देंगे तो इनमें हमारी संख्या आई दो, तीन, चार, छः और बारह, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा मल्टीप्लाई करने के बाद सत्रह सौ अट्ठाईस, ये हो गया। अब वो कह क्या रहा है यहाँ से कि नौ, नौ सौ निन्यानवे, तो इससे नौ सौ निन्यानवे हम माइनस कर देंगे, तो माइनस करने के बाद हमारे पास क्या आएगा, जब नौ सौ निन्यानवे को हम माइनस करेंगे तो बचेगा हमारे पास सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस, और इसको डिवाइड कर देंगे नौ से, यहाँ x है तो x नौ से डिवाइड करेंगे तो नौ एट जा नाइन एट जा सेवेंटी टू और नाइन वन जा तो एट्टी वन हमारा क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं कि यदि दो छब्बीस हजार, यदि छब्बीस हजार छः सौ उनहत्तर को थर्टी नाइन से भाग देंगे तो सिंपल वे में सबसे पहले क्या करेंगे, छब्बीस छः सौ उनहत्तर को भाग देंगे, उन्यासी को भाग देंगे थर्टी नाइन से, थर्टी नाइन से भाग देंगे तो थर्टी नाइन से जब भाग देंगे तो आपका जो शेषफल आएगा तथा इसको उनतीस चार सौ पाँच को थर्टी फोर से भाग देंगे, थर्टी फोर से भाग देंगे, देने पर प्राप्त शेष फलों के अंतर को, इससे शेष फल क्या आएगा, इसका शेषफल आएगा तीन जब आप डिवाइड करेंगे। इसका शेषफल क्या आएगा, इसको चौंतीस से डिवाइड करने के बाद आपका शेषफल आएगा ट्वेंटी नाइन। अब इनके दोनों का अंतर, तो ट्वेंटी नाइन में से थ्री चला जाएगा तो कितना बचेगा, ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स। फिर वो क्या कह रहा है कि अठारह से भाग दो, इस अब ट्वेंटी सिक्स को अठारह से भाग दो तब क्या शेषफल आएगा, तो अठारह से भाग दोगे तो छह शेषफल आ जाएगा। तो यहाँ से आपका आंसर हो गया फोर्टी सेवन का एट, एट आपका क्या बचेगा रिमाइंडर, जब आप ट्वेंटी सिक्स को डिवाइड करोगे एटीन से, तो एटीन वन जाए एटीन और डिवाइड आप करोगे वन टाइम्स तो यहाँ से आपका बचेगा एट। नेक्स्ट चलते हैं फोर्टी एट पे कि थर्टी सिक्स, फिफ्टी फोर और सिक्सटी का सबसे छोटा सार्वगुणज, तो क्या निकालेंगे, सार्वगुणज का मतलब क्या है यहाँ पे, एलसीएम। तो सबसे छोटा सार्वगुणज होगा इसका पाँच सौ चालीस निकाल लेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे नौ नाइन्टी से, तो सिंपल में सार्वगुणज ध्यान रखेंगे किसको कहते हैं, एलसीएम को कहते हैं। तो डिवाइड करेंगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और नाइन का टेबल इसमें पढ़ेंगे तो नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर, तो यहाँ से हो गया आंसर आपका सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि सोनू के पास पांच दर्जन टाफियां, उस अब पांच दर्जन टाफियों का मतलब क्या हो गया, पांच गुणे बारह, उसने इनका एक बटा तीन भाग अमिता को, तो इसका एक बटा तीन भाग, तो यहां से निकालेंगे एक बटा तीन सीधा सीधा, तो तीन फोर जा, तो मतलब कितनी टाफियां हो गई बीस, अमिता को दे दिया। दो बटा पांच भाग अनिल को, तो दो बटा पांच करेंगे यहां से तो चौबीस आ जाएगा डायरेक्टली, तो चौबीस अनिल को दे दिया। एक बटा बारह भाग हमीदा को, तो पाँच आ गया। सोनू के पास बची टाफियों की संख्या कितनी है, तो टोटल उसके पास कितनी थी बारह, और पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे साठ, यहाँ से ऐड कर लेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा उनचास, तो उनचास माइनस करेंगे साठ से तो आपका आ जाएगा ग्यारह, तो यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आप ध्यान से करेंगे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। यहाँ से देखो ये क्वेश्चन बहुत आ चुका है कि एक सौ बारह इकाई, तो एक सौ बारह इकाई का मतलब क्या है, एक सौ बारह गुणे एक, फिर प्लस बारह हजार, तो बारह गुणे एक हजार, फिर क्या कह रहा है कि इक्वल टू, ये बराबर है किसके, ग्यारह हजार जीरो बारह के, और प्लस दहाई, तो दहाई का मतलब क्या है, एक्स इंटू टेन, तो ये टेन एक्स हो गया। सॉल्व कर लेंगे इसको, तो यहाँ से सॉल्व करने के बाद आपका जो आएगा वो सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमारा आएगा x is equal to one one zero, क्योंकि इसको हम प्रीवियस लेक्चर में ऐसे क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं। आप इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, यहाँ से जो मल्टीप्लिकेशन में आएगा तो वो आएगा आपका वन टू वन वन टू, इससे ये माइनस कर देंगे और जो रिमाइंडर आएगा उसको डिवाइड कर देंगे टेन से।